क्लास 6 एक्सराइज 7A क्वेशन नमबर 10 हम करेंगे अभी स्टार्ट और इस से रिलेटेड एक्जम्पल नमबर 2 आपने खुद प्रेक्टिस करने है नो क्वेशन नमबर 10 आपकार कें ट्रैवल 240 किलो मीटर इन 3 आर्स और इस क्वेशन में हमें नेक्स 2 ग्वेशन से अंदर गिवन हैं यानि पहली स्टेटमेंट दोनों पार्ट के लिए सेम होगी नेक्स हमें इस दोनों स्टेटमेंट को देखके चेकन होगा अलाग अलाग हमने क्या फाइंड करना है पहले इस स्टेटमेंट के साथ नमबर 1 को लिखेंगे लिए समय पूर्व सेपिपिए कर दमेर के साथ दूर्ट को सॉव करें तो जब हमने लिखी तप्धार अकार केयं ट्रैवल 240 किलोमीटर पहले में हमने करने हैं। फॉल लॉंग का मतलब हमने यह। एक व्यूद ट्रैवल 400 किलोमीटर की तो तीड में कारें। सबसे पहले हमने इसके अंदर स्टाटवली स्टेट्मेंट में किया दिया है 240 km in 3 hours है हम नेकिए 240 km डिस्टेंस कवरें 3 hours इन हमने युनिटी में तरू 1 hour के लिए फाइंड करना है 1 km डिस्टेंस कवरें 3 डिवाइड ये 240 अदरा के डिवाइड हो जाएगा अब हमने 400 डिस्टेंस कवरें ये 400 हमने फाइंड करना है लास वले स्टेप में 3 स्टेप में आके multiply होता है 3 multiply 400 किया 1200 डिवाइड 240 तो 240 डिवाइड 1200 हमने किया 245 डिवाइड होता है तो हमारे पस 5 hours आके अब इसी question 10 के साथ हमने number 2 को solve करना है इसमें आकार के ट्रैवल 240 किलोमीटर इन 3 hours पहली स्टेप में सेम है number 2 question है what distance अब इसमें distance find करना है तो distance should be on right side will it travel in 7 hours यहां पर time हमें second में गवन है हमने statement को कैसे बनाया तो in 3 hours distance covered 3 hours में distance covered कितना होता है 240 किलोमीटर इन 1 hour अब 1 hour के लिए find करनेंगे distance covered 240 divide यह वाला 3 इदर आके divide होगा अब next हमने 7 hours के लिए distance find करना है ना 7 hour distance covered यह 7 इदर था तो third step वाला 7 इदर आके multiply होगा 240 multiply 7 क्या 700 740 28 8 लगा हो हमने इसको डिवाइड करना है 6 5 15 1 remainder 8 नीचे ले लिए हमने 3618 0 unsault था इसको लास पर भी लेंगे और इदर भी लेंगे 560 किलोमीटर इट मिन 7 hours अगर दिये जाते हैं तो 560 किलोमीटर डिसंस कवर होगा तो इन same manner आपने practice करनी example number two that is on page number 96 and if you find any confusion do ask